लौकी का नाम सुनकर अगर आप भी नाक मुँह सिकोड़ते हैं तो आज का ये वीडियो सिर्फ आप ही के लिए है। आज की ये जो लौकी की रेसिपी है, अगर आपने ये सब्ज़ी एक बार खा ली ना, मैं गारंटी देती हूँ लौकी से आपको प्यार हो जाएगा। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक मीडियम साइज़ की लौकी ली है। ग्राम्स में देखें तो तकरीबन 300 ग्राम है। सबसे पहले इस लौकी को छील करके अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है। अब ना इस तरीके के मैं इसके राउंड स्लाइसेस कट कर रही हूँ। मैंने जो लौकी इस्तेमाल की थी वो आगे से देखिए इस तरीके से छोटी थी, बट तो मैंने इस तरीके के स्लाइसेस किए, बट जब आगे मैंने इसको कट किया ना तो थोड़े मोटे मोटे स्लाइसेस निकलने लगे। तो फिर मैंने क्या किया, ये जो स्लाइसेस है ना इनको इस तरीके से टू पार्ट्स में डिवाइड कर लिया। तो अब आप चाहें तो हाफ कर लें, आप चाहें तो राउंड सर्कल्स इसके बना लें। सारी लौकी काट के तैयार कर ली। देखिए इतनी थिकनेस मैंने इसकी रखी है। अब इसमें मसाले डालेंगे तो एकदम बेसिक मसाले हैं। स्वाद के अनुसार नमक, यानी एक छोटी चम्मच मैंने नमक डाल दिया है। एक छोटी चम्मच मैंने डाला है इसमें लाल मिर्च पाउडर, चौथाई चम्मच के करीब मैंने डाला है हल्दी पाउडर, एक टेबल एक बड़ा चम्मच है वो मैंने डाला है बेसन। मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। दो छोटी चम्मच के करीब इसमें ऑयल डाल दिया है, नॉर्मल कुकिंग ऑयल है। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो मैंने हाथों से ही मिक्स किया है ताकि जो सारा मसाला है ना एक एक पीस पे अच्छे से कोट हो जाए। तो ये देखिए लौकी हमारी रेडी है। चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ एक कढ़ाई मैंने ली है जिसमें ये सारी लौकी हम डाल देंगे। आप कोई भी पैन या फिर फ्लैट सरफेस का तवा मिले तो आप वो ले लीजिएगा। ये जो लौकी है ना पूरी कढ़ाई में इस तरीके से अच्छे से मैं फैला दूंगी। एडिशनल ऑयल नहीं डाल रहा है क्योंकि ऑलरेडी इसमें दो चम्मच ऑयल है, इसमें अच्छे से ये कुक हो जाएगी। तो बस मीडियम टू लो फ्लेम रखते हुए इसे हमें कुक करना है। तकरीबन दो से तीन मिनट लगेगा। इस तरीके के ब्राउन स्पॉट्स आने लगे या 80 टू 90 परसेंट ये कुक हो जाए तब तक ये पकाएंगे। ओवर कुक नहीं करेंगे क्योंकि आगे भी इसे कुक करना है। तो इसे हम निकाल लेते हैं। यहाँ मैंने तीन टमाटर लिए हैं, थोड़ी सी अदरक है, लहसुन है और हरी मिर्च है। इन सबको मिलाकर इसका हम पेस्ट बना लेंगे। अब सेम उसी कढ़ाई में तकरीबन दो से तीन बड़े चम्मच ऑयल डाल दिया है, आधी छोटी चम्मच जीरा, एक टेबल स्पून मैंने डाला है खड़ा और सूखा जो धनिया होता है ना खड़ा वाला, उसको हल्का सा क्रश करके डाला है, दो तेज पत्ता डाला है। इन सबको लो फ्लेम पे हल्का सा हम क्रैकल होने देंगे। बस अब इसमें डाल दूंगी दो प्याज है मीडियम साइज़ के, जिसको बारीक बारीक हमने चॉप कर लिया है। इन सब चीज़ों को हल्का सा हमें भूनना है, बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है। देखिए प्याज इस तरीके का ट्रांसलूसेंट यानी पारदर्शी हो जाएगा तो हम इसमें मसाले डालेंगे। तो आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी और थोड़ा सा मैंने डाला है तीखा वाला लाल मिर्च। मसाले ऑलरेडी हम वहाँ पे लौकी में डाल चुके हैं ना, तो यहाँ थोड़ा सा सावधानी से डालें। अब बस अच्छे से मिक्स करने के बाद ये जो टमाटर अदरक लहसुन वाला पेस्ट है वो हम डाल देंगे। बिल्कुल बेसिक मसालों के साथ ये सब्जी बनती है, लेकिन टेस्ट इसका बहुत ही गजब। अच्छे से मिक्स कर दिया। अब डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो नमक भी ग्रेवी के अकॉर्डिंग ही डालें क्योंकि लौकी के अकॉर्डिंग हम ऑलरेडी डाल चुके हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ढककर ना तकरीबन दो तीन मिनट पका लेंगे जब तक वो अदरक लहसुन का रॉ स्मेल चला ना जाए।
ये लीजिए, दो से तीन मिनट हो चुके हैं। मसाला देखिए बढ़िया से इसमें जाली बन रही है, तेल भी ऊपर से निकल आया है और बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। तो मसाला हमारा भुन चुका है। अब इसमें डाल देंगे तीन चम्मच मैंने यहाँ पे दही डाला है। दही एकदम ताज़ा है। यहाँ थोड़ा सा वीडियो स्किप हो गया। दही डालते ही इमीडिएटली इसको मिक्स करें और जब तक ग्रेवी में उबाल ना आए तब तक हमें पकाना है। तो ये देखिए अच्छे से इसमें बबलिंग हो रही है, यानी उबाल आ गया है। अब डाल दूँगी इसमें दो चम्मच, बड़े चम्मच मैंने मलाई ली है। जो घर में दूध के ऊपर मलाई आती है ना, वही मलाई हमने इस्तेमाल करनी है। मलाई को भी पूरी ग्रेवी के साथ अच्छे से मिलाएंगे और एक से दो मिनट पका लेंगे जब तक कि ना वापस से ऊपर से हल्का सा ऑयल ना निकला, यानी जो मलाई है वो कुक ना हो जाए। तो ये देखिए मलाई ने ऊपर से घी छोड़ दिया है, ग्रेवी हमारी लगभग यहाँ पे रेडी हो चुकी है। अब इसमें मैं डाल दूंगी जो लौकी हमने रेडी करके रखी है फ्राई करके, वो हम डाल देंगे और एकदम हल्के हल्के हाथ से इसको मिक्स करेंगे ताकि जो लौकी है वो टूटे नहीं। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि इसको 80% कुक करें, because थोड़ी बहुत जो कसर होती है वो उस टाइम हम जब ग्रेवी के साथ पकाएंगे ना तो वो पूरी हो जाएगी। तो देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। अब इसमें मैं डालने वाली हूँ शिमला मिर्च। जी हाँ, कैप्सिकम हम डालेंगे। इससे क्या होगा, हमारा जो सब्जी है ना उसका टेस्ट एकदम बदल जाएगा। मतलब लौकी का जो एक फ्लेवर होता है ना उसको ये चेंज कर देगी और जैसा कढ़ाई पनीर वगैरह आप खाते हो ना, बिल्कुल वैसा इसमें टेस्ट आने लगेगा। बहुत ही टेस्टी लगती है, तो शिमला मिर्च ज़रूर डालें। अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। तो जिस बोल में मैंने लौकी को मैरिनेट किया था उसी में ही मैंने आधा कप पानी ले लिया है। पानी आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जिससे भी आपको यहाँ पे ग्रेवी रखनी हो। तो मैं इसको थोड़ा लटपटा सा बना रही हूँ। लास्ट में एक छोटी चम्मच मैंने डाल दिया है कसूरी मेथी और एक छोटी चम्मच मैं डाल दूंगी गरम मसाला। मेरे ये दो फेवरेट मसाले हैं, इसके बिना तो कोई सब्जी अधूरी ही रहती है। तो बस अच्छे से इसको कर देंगे मिक्स। और ये देखिए सब्जी तो अभी से ही देख के टेम्पटिंग लग रही है। एंड ट्रस्ट मी गाइज, मतलब ये इतनी गजब बनती है ना कि आप खाएंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। ढककर लास्ट के दो तीन मिनट रख देंगे ताकि पूरे जो फ्लेवर्स हैं ना वो आपस में कंबाइन हो जाएँ। और ये लीजिए, ये हमारी बेहतरीन सी लौकी की सब्जी बन करके रेडी है। ये देखिए, देखने के ही लग रही है ना मज़ेदार। एंड ट्रस्ट मी टेस्ट तो ऐसा है ना, मतलब मैं जो लौकी नहीं खाता होगा ना वो भी उंगलियां चाट चाट कर खाएगा और आप किसी को लगेगा ही नहीं कि ये लौकी है, इतनी गज़ब की बनती है। आप देखिए ग्रेवी देखिए कितनी बढ़िया इसकी बनी है, एकदम लटपटी सी, एकदम बहुत ही टेस्टी ये बनती है। मतलब मैं, मैं आपको ऐसे वर्ड्स में नहीं बता सकती। ऊपर से थोड़ा सा डालेंगे हरा धनिया और बस इसे गर्मा गर्म सर्व करें। अपने पसंद की रोटी, पूड़ी, पराठा, चावल किसी के साथ भी खाइएगा। I am sure ना जो भी खाएगा ना आपकी तारीफ़ें करता नहीं थकेगा। तो आशा करती हूँ दोस्तों मेरी आज की ये लौकी की रेसिपी आपको ज़रूर से पसंद आई होगी। तो आप भी इसे ट्राई करें और आपका फीडबैक ज़रूर शेयर करें।